नमस्कार दोस्तों मैं धर्वेन वर्मा उनलाइन इस्टडिवी टीके में आपका बहुत बहुत श्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं सिक्षा मनोविग्यान से सम्मनेत 50 अती महतरपूर्ण प्रश्णों के बारे में जैसा कि अधि आप हमारे रेगुलर वीडियो देख रहे होंगे तो किसी रिज श्टड की जिसमें सिक्षा मनोविग्यान से सम्मनेत आपको 500 प्रश्णों मिलेंगे इसमें अभी तक हम दो वीडियो अप्लोड कर चुके हैं ने 50-50 प्रश्ण हम आपको दे चुके हैं 100 प्रश्ण अभी तक अप्लोड कर दिये गए हैं दो वीडियो की माध्यम से यह तीसरा पार्ट है यहाँ आपने दो पार्ट नहीं देखे हैं देख लिजेगा यहाँ पर एक लिंक मिलेगी जाकर आप देख सकते हैं आपके डिस्क्रिप्शन में भी जाकर आप दोनों वीडियो देख सकते हैं सभी के सभी देख लिजेगा किस MYनोविज्यानिक ने अपने 3 वर्षी पुत्र का द्धियन किया यहाँ पर देख्या चारविकलपे पड़ formula उस समय में आप आंसर अपनी कोपी में या फिर कमेंटि से में दे सकतेए कौन सा मनोवग्यानिक है जिन्होंने अपने ही तीन वर्सी पुत्र पर अध्यन किया था पेश्टलोजी ने, वाटसन ने, इस्टेनले होल ने या फिर जेमस सल्ली ने राइट आंसर आपका होगा पेश्टलोजी ने, याद रखेगा पेश्टलोजी वहाँ वग्यानिक है जिन्होंने अपने तीन वर्सी पुत्र पर अध्यन किया था किश्टे किशोर मनोवग्यान के पिता के नाम से जाना जाता है वो कौन है, कौन से मनोवग्यानिक है जिनको किशोर मनोवग्यानिक के पिता के नाम से जाना जाता है गेरिसन है, गेशेल है, इस्टेनली होल है या फिर थोंडाई के काफ़ी important, काफ़ी सरल है जैसे ही आप साइकलोजी, सिक्षा मनोविज्यान के बुक खोलेंगे सबसे पहले उनका नाम आएगा, किनका नाम इस्टेनली होल का, इनको ही किशोर मनोविज्यान के पिताया के नाम से जाना जाता है किसको इस्टेनली होल को, तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा अधिगम का प्रेतन और भूल का सिध्धान्त के प्रवर्तक कोन important और सरल है, आप सभी को नाम उसे जाना जाता है, यह मैंने उस वीडियो के माद्यम से बताया है एक बार हमारे चैनल पर जाकर विजट कर लिजेगा, कौन-कौन से वीडियो अप्लोड किये है और कौन-कौन से important है, वैसे सभी important है जो आपको अच्छा लगए, वो आप देख सकते है यहाँ पर देखिए, अधिगम का प्रियतन और भूल का सिध्धान्त के परवर्त के बारे में पुछा गया है पावलावे, गुत्री, यह थोंडाई, की आफिर कहुलर है आपका राइट आंसर होगा थोंडाई थोंडाई के द्वारा प्रियतन और भूल का सिध्धान्त दियागा इस सिध्धान्त को और किनकिन नामों से जाना जाता है यह भी आप उस वीडियो के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं प्रसिक्षण स्तांतरन के मुख्य प्रकार यहाँ पर देखें प्रसिक्षण स्तांतरन के मुख्य प्रकार आपको बताना है सबसे पहले मैं आपको बता दो कितने प्रकार होते हैं तीन प्रकार होते हैं प्रसिक्षण स्तांतरन के दनात्मक स्तांतरन रनात्मक स्तांतरन और सुनने स्तांतरन तीनों ही प्रकार किसके होंगे प्रसिक्षन इस्तांतरन के होंगे उप्रोग तो सभी आपका राइट अंसर होगा निश्क्री अधिगम करता की पहचान होती यहाँ पर आपको बताना है जो निश्क्री अधिगम करता है इसके किस विदी से पहचान होती है प्रदरसन विदी से, प्रयोगशाला विदी से, व्याख्यान विदी से या फिर खेल विदी से याद रखेगा जो निश्क्री अधिगम करता है इनकी जो पहचान होती है ये व्याख्यान विदी से होती है किसे होती है व्याख्यान विदी से तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा गार्डिनर ने सात बुद्धी का अधिमान निर्धारित किया है इन में से कौन सा नही यह आपको बताना है राइट आंसर आपका होगा भावात्मक बुद्धिये गार्डनर ने जो साथ बुद्धी का अधिमान दिये हैं उसमें भावात्मक बुद्धि नहीं आता है इस्तान संबंदी बुद्धी अंतरव्यक्तिक बुद्धी और भासात्मक बुद्धिये तीन इस पूर्थ चिंतर का important है, याद रखेगा क्या कहा है, किसी उद्धिपन के प्रती, विश्वसनीता अनुक्रिया को प्याजने क्या कहा है, इसकी मा कहा है, निमलिकित में से कोन सा व्यभार सीखा हुआ नहीं है, वरन परिपक्वता से आता है, जैसे यसे आप परिपक्वता जाते हैं इसे इसे वो आता जाता है वो कौन सा व्यभार है जिसको सीखने की आवश्कता नहीं होती है किसी भासा में निपूर्णता पत्र लेखन चलना या फिर साइकल चलना तो यहां पर आएट अंसर आपका होगा चलना साधन सा प्रस्वन है चलना एक विवार ऐसा होता है जो सीखा हुआ नहीं होता है वराल यह किस से आता है परीपक्ता से आता है तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा गेश्टाल्ट वाद के नुशार क्या सबसे ज़्यादा जरूरी है गेश्टाल्ट वाद के नुशार पूछा गया है सवेदना व्यक्तित्व संप्रत्ति या फिर सूज आपका रैट आंसर होगा सूज याद रखेगा गेश्टाल्ट वाद के नुशार सबसे ज़्यादा ज चाहिए प्रेशले है वाइगोट से की है रगोफ है या फिर कॉलेंज से है किसके द्वारा जेट पीडी के अउधार्णा दी गई है आपका रायटा शुरोगा वाइगोट से की इंपोटेंट है ध्यान दीजिगा निकटस्त विकास का छेत्रिया फिर जेट पीडी की जो सिक्षा मनोविग्यान से निकल के आते हैं डिसलेक्सिया अफेक्जिया वोर भी जो विकार होते हैं उनसे सम्मने तक प्रोपली मैंने वीडियो बनाई हुई है ट्रिक के माध्यम से आपको समझाया है या आपने नहीं देखा है देख लिजगा एक बार आप देखेंगे त उनको पढ़ने लिखने में समझया होती है किसम होती है पढ़ने लिखने में परिशानी होती है आपको समस्या होती है तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा इसकिनर ने किरिया प्रशूत संबंदी प्रयोग किस पर किया था सही होगा चलिए गेने के नुशार हम अधिगम क्यों करते हैं यहाँ पर देखे पूछा क्या गया है किसके नुशार पूछा गया है गेने के नुशार हम अधिगम क्यों करते हैं उन्नती करने है तो करते हैं विकास करने है तो करते हैं शमश्या समधान है तो करते हैं या फि किसरा वाला विकल पे आपका सही होगा अगला और काफी इंपोटेंट प्रशन है पुस्तक के बारे में एक्जामें पूछा जाता है यह बायोग्राफिकल इसकेच ओफ इंफेंट जो पुस्तक है यह किसके दोरा लिखी गई या फिर किसकी पुस्तक है प्रियर की है डार्विन की है सिन की या फिर इश्टन की है काफी इंपोटेंट पुस्तक है याद रखेगा यह डार्विन के पुस्तक है यह डार्विन की लिखी गई पुस्तक ह धीमी गती से सीखने वाले बालकों के लिए अधिक उपयोगी सिध्धानते यहां पर देखें धीमी गती से सीखने वाले बालकों के लिए जो अधिक उपयोगी सिध्धानते हैं उसके बारे में आपको बताना है थोंडाई का सिध्धानते हैं, स्किनर का सिध्धानते हैं, कह यानिके 70 प्रश्ण हमें आपको बताये हैं, यदि आपने नहीं देखा है, देख लिजीगा, यदि आपने 70 प्रश्ण कम्प्लिट कर लिए और एक्जाम में थोंडाईच समर्जित प्रश्ण पूझा तो आपको कभी भी गलत नहीं होगा, यदि आपने वो वीडियो देख पहला वाला विकल्प यहां पर आपका सही हो गए बाद चेकआउट जरूर कर लिजे हमारे चेनल को चलिए अगला प्रस्ण है कि शोड़ा वस्था आदर्शों के अवस्था है सिद्धान्तों के निर्मान की अवस्था है साथ ही जीवन का शमान्य समायोजन है यहां परिभासा किसके द्वारा दी गई है रिपोर्ट के द्वारा दी गई है प्याजे के द्वारा ट्रेसी के द्वारा या फिर पिल के दी गई परिभासा किसके द्वारा दी गई है काफी important परिभासा है जो दी गई परिभासा है यह जिन प्याजे के द्वारा दी गई है निमलकित में से किस अवस्था को नियम करन की अवस्था कहा जाता है इसका सम्मंद किस्से किसके द्वारा लिखी गई जोन डीवी ब्लूम भी नहीं या फिर बुरुनर आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा जीरूम बुरुनर याद रखेगा इनके द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है या पर जो यह सम्मंद रखते हैं सिक्षा के प्रक्रिय नामक पुस्तक से रखते हैं फूर्थ वाला विकल्पे आपका सही होगा निमलकित में से कोन व्याभारवादी नहीं है प्रशन को ध्यान से पढ़ना है कोन व्याभारवादी नहीं है हल है एडलर है थाउन डाइक है या फिर गूत्री है तो यहाँ पर देखे एडलर थाउन डाइक और गू चलिए मनोविज्यान के किस संप्रदाय में मनुष्य के विभार का सदेव अच्छा होना तथा हर मनुष्य का आद्वती होना बताया गया है। चलिए मनुष्य का आपको बताना है एक अध्यापक है तु सिख्छा मनोविज्यान का क्या है। सिख्छन की तरकीप सिखाना है। छात्रो की विभार आवशक्ताओं तथा समश्याओं के प्रती अंतर द्रश्टी विख्षित करना है। ये मुख्य कारे होगा एक अध्यापक है तो सिक्षा मनोविज्यान का तीसरा वाला विकल पे आपका सही होगा सिक्षा मनोविज्यान का मुख्य उद्देश हैं आपर देखे मुख्य उद्देश है आपको सिक्षा मनोविज्यान का बताना है सिक्षन विदियों में संसोधन करना है साहिक सिक्षन सामगरी में संसोधन करना है बालक का चहुमु की विकास करना है या फिर बालक के सामाजे के स्तर में संसोधन करना है सिक्षा मनोविज्यान का मुख्य उद्देश यह आपको बताना है राइट आंसर आपका होगा बालक का चहुमू की विकास करना ये सिक्षा मनोविग्यान का मुख्य उद्देश होता है निमलिकित में से कौन मानवतवादी मनोविग्यान से संब्दित है यहाँ पर देखें मानवतवादी मनोविग्यान से कौन संब्दित है यह आपको बताना है वुडवर्त है यूंग है रोजर से है या फिर विलियम से है राइट आइंसर आपका होगा रोजर से याद रखेंगे अगर रोजर से मानवतवादी मनुविज्ञान से सम्मनित रखते हैं पर तीसरा वाला विकल्पे आपका सही होगा चलिए अगला प्रशन है सिक्षा मनुविज्ञान के मुख्य तत्व यहाँ पर देखें सिक्षा मनुविज्ञान के मुख्य तत्व आपको बताना है सिक्षार्ती ये सीखने की प्रक्रिया है अध्यापक है या फिर उप्रोक्त सभी है राइट आंसर आपका होगा उप्रोक्त सभी याद रखेगा सिक्षार्ती सीखने की प्रक्रिया और अध्यापके तीनों ही मुखितत्व होते हैं सिक्षा मनुविज्यान के राइट आंसर आपका फोर्त वाला होगा मानव बुद्धी एवं विकास की समझ सिक्षक को रिक्तिस्तान के योग बनाती किसके योग बनाती हैं मानव बुद्धी एवं विकास के समझ सिक्षक को सिक्षन के समय सिक्षार्तियों के समवेगों पर नियंतरन बनाए रखने के योग बनाती है विवित सिक्षार्तियों के सिक्षण के बारे में इस्पश्टा के योग बनाती है सिक्षार्तियों को यहां बताने की विए अपने जीवन में के से सुधार कर सके या फिर निस्पक्ष रूप से अपने सिक्षन अभ्यास के योग्य बनाती है मानव बुद्धी एवं विकास की समझ सिक्षक को किसके योग्य बनाती है राइट आंसर आपका होगा विविद सिक्षार्तियों के सिक्षन के बारे में इस्पष्टा के योग्य बनाती यहां पर सेकन वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रश्ण अब्राहम मासलो कोन थे यहां पर देखी जो अब्राहम मासलो है यह कोन थे प्रियोजन वादी थे व्यभार वादी थे मानवता वादी थे या फिर या थार्त वादी थे अबराहम मासलो कौन थे यह आपको बताना है राइट आंसर आपका होगा मानवता वादी याद रखेगा जो अबराहम मासलो है यह मानवता वादी थे यहाँ पर तीसरा वाला वि तीनों ही व्यावारवादी मनोविज्ञानिक के अंतरगत आते हैं, लेविन नहीं आते हैं, फोर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा, मनोविज्ञान की निमलिखित साखाओं में से अनुप्रियुक्त मनोविज्ञान कौन सा है, यहाँ पर देखिए जो चार विकल्प दिय गए हैं, चारो विकल्पों में से कौन सा अनुप्रियुक्त मनोविज्ञान है, इसके बारे में आपको बताना है, अशमान ने मनोविज्ञान है, विकाशात्मक मनोविज्ञान है, सामाजिक मनोविज्ञान है, या फिर नेदानिक मनोविज्ञान है, राइट आंसर आपक क्यों आवर्शक है क्योंकि मनुविज्यान के ज्यान से सिक्षक को चात्रों के अवशक्ताओं का ज्यान होता है पाठिवस्तु का निर्मान कर सकता है या फिर उप्रुक्तु सभी एक सिक्षक को मनुविज्यान का ज्यान आवर्शक है क्यों आवर्शक है ये पूछा गया है राइट आंसर आपका होगा, छात्रों के अवशक्ताओं का ग्यान होता है, पर शेकन वाला विकल्पे आपका सही होगा, अनुबहुत था प्रसिक्छन द्वारा व्यवहार में रुपांतरन ही सीखना है, यहाँ परिभासा किसके द्वारा दी गई है, गेट्स वार्निय वु विज्ञान है, व्यवहारवादी दर्ष्टी से मनुविज्ञान है, व्यवहारवादी या फिर बाल मनुविज्ञान है, राइट आंसर आपका होगा, व्यवहारवादी याद रखेगा, वार्सन द्वारा जो 1925 में प्रकासित लोगपरी पुष्टक होगी, वो व्यवहा अधिगम करता है वहां कच्छा कच्छ में सिंक्छन करते समय अधिकम करता हों के बीच व्यक्तिक भोनिता का कोई विचार क्यों महत्पून हैं यह आपको बताना है राइट अंसर आपका होगा कि उसको शिक्छा मनोविज्ञान में नहित सिध्धानतों को अपने सिक्छन कारे में प्रयोग करना होता है याउपर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रश्न निमलिकत में से कौन से दियान दीजीगा केस अध्यान विदी में एक व्यक्ति या इस्तती का गहन अध्यान किया जाता है। प्रियोग किया जा सकता है बुद्धी का समू समसजता का अभी छमता का या फिर रोची का आपका रैट आंसर होगा समू समसजता का यहाँ पर सेकन वाला विकल्पे आपका सही होगा। यहाँ पर सेकन वाला विकल्पे आपका सही होगा। मानकी करत परिक्षन का अर्थ यहाँ पर देखें मानकी करत परिक्षन का आपको अर्थ बताना है क्या होगा विश्वस नीता है वेरता है मानक है या फिर उपरोग तो सभी होगा। आपका उपरोग तो सभी होगा। मानकी करत परिक्षन का अर्थ विश्वस नीता वेरता और मानक होता। यहाँ पर फूर्थ वाला विकल्पे आपका सही होगा। परिक्षा की रिक्तिस्तान कहते हैं वेदता कहते हैं विश्वस नीता कहते हैं वस्तुनिष्टा कहते हैं या फिर उपरोग परोग तो कोई नहीं। यहाँ पर आपका राइट अंसर होगा, जब बालक की परिक्षा द्वारा मापी हुई, योगता के सही मुल्यांकन में इस्थायक वो होता है, तब उस परिक्षा को विश्वस नीता कहते हैं, कौन सी परिक्षा कहेंगे, आप विश्वस नीता परिक्षा कहेंगे, सिख्षा में प्रमुक परिवर्तन उसका सिख्षक केंदरित से होना चाहिए समानता हैं, मुल्यांकन, पाठिक, रमका, निर्मान या फिर अधीगम। राइट अंसर आपका होगा, व्यक्तिगत समानता हैं, ये सिक्षिक मनोविज्यान के छेतर के अंतरगत नहीं आता है, तो यहाँ पर पहला वाला विकल्पे आपका सही होगा। अधीग सूचना हैं, उप्योगी अनुभव, अधिक ज्यान या फिर अधीग सिक्षक, तो मनोविज्यान ने बालकों के प्रतिदश्टिकोन बदल दिया है, अताहा विद्याले उनको उप्योगी अनुभव कराता है, या फिर उप्योगी अनुभव उपलब्द कराता है, य अगला प्रश्ण अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक यहां पर पूछा गया है उचित वातावरन है अभी प्रेंडना है समयवा परीपक्वता है या फिर उप्रोक्त सभी होगा अनुबंद की प्रक्रिया में पहला पद यहां पर देखें पहला पद पूछा गया है अनुबंद की प्रक्रिया में आवरती है उद्धिपक है विवेदन है या फिर समन्निकरन है पहला पद पूछा गया है राइट अंसर आपका होगा उद्धिपक अनुबंद की प्रक्रि प्रितन और भूल का है, लापरवाई का है या भूलकरपन का है, याद रखेगा यहां जो उधारन होगा, पूछा कया प्रशन है एक्जाम में, यहां अनुकूलन का उधारन है। कर लेना है बच्चे की बुद्धी लब्धी 90 से 110 के मद्धी होती है तो वहां जो बच्चा होता है वो सामाने बुद्धी वाला होता है उतकर्ष्ट बुद्धी वाला होता है या फिर प्रतिवाशाली बुद्धी वाला होता है 90 से 110 के मद्ध जिसकी बुद्धी लब्धी हो आपका होगा यहां पर सामानिय बुद्धी, 90-110 के मद्धि जो बच्चे में बुद्धी लब्दी होगी वो सामानिय बुद्धी में होगी, यहां पर पहला वाला विकलपे आपका सही होगा, तो यहीं पर आज के 50 प्रशन समाप्त होते हैं, आज का वीडियो आपको कैसा लेंगे जब तक के लिए दर्निवाद